देखिए Projectile Motion हमने पढ़ाया, तो Projectile Motion, Projectile Motion उसमें तीन चीज़ें मेन बताई गई हैं, वैसे तो चार बताई गई हैं। क्या क्या बताया गया? एक उसमें आपको बताया है हॉरिजॉन्टल,
हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मतलब रेंज।
यानी एक तो रेंज बताई गई, एक मैक्सिमम हाइट बताई गई, और एक फ्लाइट टाइम बताया गया, एक पाथ बताया गया है। तो हमने बताया था अगर मान लिया कोई बॉडी you velocity से फेंकी गई थीटा एंगल बनाते हुए, तो उसके पाथ का फॉर्मूला क्या था? Y is equal to x tan theta minus g x square upon two u square cos square theta, याद है? और जब बॉडी प्रोजेक्ट की गई तो प्रोजेक्ट करके वो अपना पाथ कवर करके गिरी, तो जो पूरा टाइम लगा उसको फ्लाइट टाइम कहा गया, उसका फॉर्मूला था two u sine theta upon g. इसके बाद कहा गया किस हाइट तक गई, तो एच बताया गया u square sine square theta upon two g, और जितनी दूर गिरी जाकर के वो था r is equal to u square sine two theta upon g. और इसमें मैक्सिमम हाइट के लिए थीटा फोर्टी फाइव बताया गया, ठीक है, और उसमें r maximum u square upon g बताया गया। यहाँ तक तो आप समझ गए, समझ गए होंगे। लेकिन न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में इन फार्मूले का इस्तेमाल हम तभी करेंगे जब बॉडी ग्राउंड टू ग्राउंड जाएगी, मतलब ग्राउंड से चली और ग्राउंड पे आके गिर गई। लेकिन किसी हाइट से अगर बॉडी को आपने फेंका, मतलब किसी मीनार पे आप खड़े हुए वहाँ से बॉडी को फेंक रहे हैं, तो ये वाले फॉर्मूले अप्लीकेबल नहीं होंगे, ठीक है। तो अब वो वाले कब अप्लीकेबल होंगे, तो उस प्रकार के हम न्यूमेरिकल डिस्कस करने जा रहे हैं। दो तीन न्यूमेरिकल हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखिए तो Projectile Motion के न्यूमेरिकल हम बात करने जा रहे हैं, न्यूमेरिकल एनसीईआरटी के बाद में बात करेंगे, ठीक है। अभी हम जनरल न्यूमेरिकल बात कर रहे हैं। देखिए क्वेश्चन आपकी में बुक में होगा आपके पीछे, ये नूतन की बुक में है। इसमें लिखा two bullets are fired with horizontal velocity of 50 metre per second and 100 metre per second. ध्यान से किताब खुली ना, उसमें न्यूमेरिकल होगा ना। Two bullets are fired with the horizontal, देखिए न्यूमेरिकल में खास बात है, जब हम न्यूमेरिकल पढ़ते हैं ना, Projectile Motion खोलिए, प्रोजेक्टाइल, देखिए क्वेश्चन जब हम पढ़ते हैं ना तो हमारी आदत है कि स्टार्ट किया और धड़ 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 पढ़ के फुल स्टॉप पहुंच गए और फट से आंसर देखा। फिर हम तो का जितना डिजिट दी हुई है क्वेश्चन में उनको जोड़ें, मल्टीप्लाई करें, डिवाइड करें, किसी न किसी से आंसर आना चाहिए। वो ध्यान से पढ़िएगा, अपने आप क्वेश्चन बोलता है। देखो तीन तरीके के पहले तो हम केसेस आपको लेते हैं। पहला केस समझिएगा, पहला केस भाई किसी हाइट से अगर बॉडी किसी हाइट से अगर बॉडी कोई फेंक रहे हैं तो तीन तरीके से आप फेंक सकते हैं। या तो आप हॉरिजॉन्टली ऐसे बॉडी को फेंकेंगे, हो सकता है। एक तरीका ये होता है कि आप वर्टिकली ऐसे ऊपर की ओर फेंकेंगे, बॉडी ऐसे जाके नीचे गिरेगी। और एक हो सकता है कि आप पुल पे खड़े हैं, नीचे देखा एपी बाजू जा रहे, बोले ओ देखो बाजू जा रहा, और ईंटा मारते हैं। तो कैसे ईंटा मारोगे? ऐसे नीचे की ओर फेंकेंगे। तीन तरीके हो सकते हैं ना। तो इन तीन तरीके में से क्या आपने बॉडी को ग्राउंड से फेंका? आपने हाइट से फेंका है ना, तो हाइट से फेंकने वाले में वो वाले फॉर्मूले एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। तब क्या करें? तो पहला केस हम ले रहे हैं, जरा सावधान। कह रहे हैं मान लिया कोई बॉडी, ये मान लिया एक, एक टावर है, ठीक, और इसकी हाइट कितनी है एच। यहाँ से हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में आपने बॉडी को ऐसे फेंका और यहाँ आके बॉडी गिर गई, ठीक है। यानी बॉडी के पास कौन सी वेलोसिटी थी? हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी थी। तो बॉडी के पास वर्टिकल वेलोसिटी कितनी थी? जीरो। भाई देखिए, अगर बॉडी को हॉरिजॉन्टली फेंकोगे तो हॉरिजॉन्टल से एंगल कितना बनाएगी? कितना बना रही है? यानी इतना दिमाग लगाना पड़ रहा है कि किसी बॉडी को हॉरिजॉन्टली फेंकेंगे तो हॉरिजॉन्टल से कितना एंगल बनाएगी? जीरो बनाएगी। और वर्टिकल कंपोनेंट क्या होता है? You sine theta, और साइन जीरो की वैल्यू जीरो, तो यानी वर्टिकल कंपोनेंट क्या होगा इसका? जीरो, ठीक है। अब देखो बॉडी यहाँ से यहाँ आएगा, अगर आपको वर्टिकल हाइट निकालना है तो वर्टिकल मोशन लेंगे, अगर हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस निकालना है तो हॉरिजॉन्टल मोशन लेंगे, ठीक है। तो एक तो ये केस हो गया बॉडी को फेंकने का। इस पर एक न्यूमेरिकल हम लेते हैं। इसमें लिखा है two bullets are fired with the horizontal velocities of 50 metre per second and 100 metre per second. मतलब एक बुलेट को 50 मीटर पर सेकेंड से फायर किया गया और दूसरी बुलेट को 100 मीटर पर सेकेंड से फायर किया गया। कहाँ से किया गया? From the high, from a gun at a height of 19.6 metre. मतलब जो गन है ना वो कितनी हाइट पर रखी हुई है? 19.6 मीटर। यानी ये जो एच है वो 19.6 यहाँ से गन से फायर किया गया, हॉरिजॉन्टली फायर किया गया ऐसे। तो कुछ क्वेश्चन कह रहे हैं कि will both the bullets strike the ground, क्या दोनों बुलेट ग्राउंड पे स्ट्राइक करेंगी? ये तो मूर्खता वाला आंसर है, क्वेश्चन है, it will strike the ground, वहाँ अंतरिक्ष, अंतरिक्ष में थोड़ी चली जाएंगी, ठीक है। दूसरा है if yes then after how much time, कितने टाइम बाद स्ट्राइक करेंगी और कौन सी बुलेट पहले स्ट्राइक करेगी। तो पहले तो फर्स्ट बुलेट के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए ध्यान समझिएगा, हम पहले लिखेंगे for first bullet, for first bullet, पहले बुलेट के बारे में बात करते हैं। देखो पहले बुलेट किस वेलोसिटी से फेंकी गई, मतलब स्ट्राइक की गई 50 मीटर पर सेकेंड, यानी उसका जो हॉरिजॉन्टल मोशन क्या की वेलोसिटी कितनी है, 50 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। आपको निकालना है हाइट, मतलब हाइट दी है ना, तो हाइट का इस्तेमाल करना है ना। तो अगर वर्टिकल चीज़ आपको निकालनी हो या वर्टिकल चीज़ दी हुई हो तो वर्टिकल मोशन लेंगे, तो यहाँ से यहाँ तक का वर्टिकल मोशन लेते हैं। For the vertical motion, for the vertical motion of bullet, कहाँ से कहाँ तक, from B to C, B से सी तक क्या वर्टिकल मोशन ले रहे हैं। देखो अब बताइए, initial vertical component of velocity कितना है? बुलेट का initial vertical component of velocity कितनी है? जब आप वर्टिकल मोशन लेंगे तो हर चीज़ वर्टिकल लेंगे ना। वेलोसिटी दो होती है, एक हॉरिजॉन्टल होती है, एक वर्टिकल होती है। तो वर्टिकल वेलोसिटी कितनी बॉडी की है? आपको दिख नहीं रहा जीरो। तो देखिए आंसर कैसा देते हैं एक बात है, आंसर कितनी जल्दी देते हैं एक बात है। जैसे कहा गया बुद्धि कहाँ रहती है, तेनाली रामा से जब जिस किस राज, राजा के दरबार में वो थे, तेनाली रामा किस राजा के दरबार में थे? हम्म, तो तेनाली रामा राजा कृष्णदेव राय के दरबार में थे। पहुँचे कैसे थे? वो बाहर दरबार के बैठे रहते थे, ठीक है। और बड़े दरबारी ये सूट बूट ऐसे नहीं, मोदी से सूट पहन के एक से एक बढ़िया महँगे वाले ज़्यादा आते थे। तो एक बार कृष्णदेव राय की दरबार में घुसने की कोशिश की उन्होंने, तो भाई वो रोक दिया गया। तो एक बार ऐसे तैयार होके घुस गए जाके दौड़ करके। तब वो तो था नहीं कि वो बंदूक मार दो, भाला वाला था वो, जब तक समझे तो पहुँच गए। उन्होंने कहा महाराज जी तीन क्वेश्चन केवल हम पूछना चाहते हैं आपके दरबारियों से, बुद्धि कहाँ रहती है? पहला क्वेश्चन बताओ कहाँ रहती है? यहाँ रहती है। कुछ लोग क्वेश्चन नहीं आता तो यहाँ दबाते हैं, नहीं तो कभी कोई आंसर उल्टा चला जाता है, <laughs> ज़्यादा दबा दिया आंसर उधर चला गया, उधर ऊपर आया ही नहीं, ठीक है। उन्होंने कहा बुद्धि होठों पे रहती है। आपसे क्वेश्चन पूछा गया, आपने होठ हिलाया और आपने आंसर दिया, यू आर बुद्धिमान। बोले बुद्धि खाती क्या है? तो उन्होंने कहा बुद्धि ख-, समय खाती है, ठीक है। तो समय कितनी, कितनी जल्दी आप आंसर देते हैं ये भी जरूरी है, ठीक है। उसके लिए लगातार बुद्धि का इस्तेमाल करना पड़ता है। बोले बुद्धि पहनती क्या है? तो उसने कहा बुद्धि ये सब जो आपके बढ़िया बुद्धिमान लोग जो एक को आंसर नहीं दे पाए यही पहनती होगी, यही तो बुद्धिमान लोग हैं। तो राजा बड़ा इंप्रेस हुआ। राजा कृष्णदेव राय एक योग्य राजा था, उसने उनको अपने दरबार में नवरत्नों में शामिल कर लिया। सुना होगा ना नाम, जैसे बीरबल थे अकबर के, उसमें वैसे ही ये थे। तो देखिए, तो वर्टिकल वेलोसिटी कितनी है इसकी? जीरो। और हाइट कितनी है? 19.6। और कितना टाइम वो ले रही है बुलेट, ये निकालना है। तो कौन सा क्वेश्चन लगाएँगे? एच दिया है, टी निकालना है, यू दिया है, कौन सा क्वेश्चन लगा दें हम? भाई तीन इक्वेशन तो आपको याद होने चाहिए ना। तो सेकंड क्विक बोलिए क्या होता है? H is equal to U T, नीचे आ रही बॉडी तो हाफ जी टी और यू कौन सा वर्टिकल कंपोनेंट, तो एच हो गया आपका 19.6 और यू टी हो गया 0 प्लस हाफ जी हो गया 9.8 इंटू टी स्क्वायर, तो ये हो गया 4.9। तो जब टी स्क्वायर निकालेंगे तो आएगा 19.6 अपॉन 4.9, ये 4 बार जाएगा तो टी इज इक्वल टू क्या होगा 2 सेकंड, यानी ये बुलेट 2 सेकंड बाद नीचे गिरेगी। ठीक है, पहले यहाँ तक पहुँचिए फटाफट। अब बताइए इस टाइम को निकालने में क्या आपने इस 50 का इस्तेमाल किया? नहीं किया ना। अगर यहाँ 100 हो जाता तो क्या कोई फर्क पड़ता? यानी कि चाहे वो 100 सेंटीमीटर मीटर पर सेकंड की वाली बुलेट हो, चाहे 50 मीटर पर सेकंड वाली बुलेट हो, दोनों एक साथ गिरेंगी 2 सेकंड बाद। अब बड़ा अजीब लग रहा है कि एक की स्पीड ज़्यादा है, एक की स्पीड कम है, दोनों एक साथ कैसे गिर सकती हैं? ये स्पीड हॉरिजॉन्टल है। फर्क क्या कहाँ पड़ेगा देखिएगा, फर्क ये पड़ेगा, मैं थोड़ा सा इसको वैसे पूछा नहीं किया है फिर भी हम बता देते हैं, ये नोट कर लिया ना। इस बुलेट, ये जो पहली वाली बुलेट है ना, इसकी अगर हमको हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस निकालनी हो, for horizontal distance of bullet, for the horizontal distance, horizontal distance of bullet, horizontal distance के लिए आप क्या करेंगे, देखो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कितनी है 50 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, और ये गिरी जब है तो कितना टाइम लिया है इसने, 2 सेकेंड, तो टाइम लिया है 2 सेकेंड, और डिस्टेंस इसकी निकालनी है। कौन सा क्वेश्चन लगाएंगे? स्पीड है, टाइम है, डिस्टेंस निकालना है। इसमें कौन सी, हम कल से, उसमें टाइम होता है थर्ड में, थर्ड में टाइम होता है। अच्छा, कौन सी क्वेश्चन होती है थर्ड? दोनों क्वेश्चन तैयार हैं आपको? अरे भाई साहब, पहली क्वेश्चन होती है v बराबर u प्लस जी टी अगर ग्राउंड ग्रेविटेशन में है, h बराबर u t plus half g t square और v square is equal to u square plus two g h, ये याद रख कर लीजिएगा, ठीक है। पहले में हाइट नहीं होता, दूसरे में हाइट होता है और टाइम भी होता है, और तीसरे में टाइम नहीं होता है, ठीक है। अब आपके पास डिस्टेंस निकालनी है और टाइम दी, दिया हुआ है, तो कौन से क्वेश्चन लगाएंगे? फर्स्ट में डिस्टेंस दी हुई है। क्वेश्चन जब लिखा करें तो फर्स्ट से नोट भी कर लिया करिए। आपने एको बार एक क्वेश्चन अपने आप लिखी कॉपी में, ईमानदारी बताना, तो कहाँ से याद हो जाएगा भाई? अगर एक क्वेश्चन आपसे पूछी गई कभी, तो कभी आपने कॉपी में लिखने की कोशिश की? सही बताना। आपसे जितनी बार नहीं, हमने क्या कहा, जितनी बार क्वेश्चन पूछी गई आपने कभी कॉपी में लिखा नहीं लिखा ना, तो कहाँ से आ जाएगा भाई? जैसे कोई फॉर्मूला पूछा जाता है ना, तो फट से फॉर्मूला लिखिए आप। कौन से क्वेश्चन लगाएंगे? सेकंड। जी नहीं, आपको याद होगा हमने कहा था हॉरिजॉन्टल में जी एक्ट नहीं करता, और जितनी बार हम फॉर्मूला आपसे पूछेंगे आप फॉर्मूला बताओगे जरूर, याद है ना। इसमें लगाएंगे distance is equal to velocity into time, बताया था नहीं बताया था? वेलोसिटी इनटू टाइम।
डिस्टेंस बोले तो एक्स, वेलोसिटी बोले 50, ये बोले 2, यानी कि ये 100 मीटर दूर जाके गिरेगी। ये डिस्टेंस कितनी है? 100 मीटर। अब जो दूसरी बुलेट होगी ना, वो 50 या 100 लिख दोगे तो 200 मीटर जाके गिरेगी। तो होगा क्या, देखो प्रैक्टिकली क्या होगा, प्रैक्टिकली क्या होगा कि दोनों बुलेट आपने एक साथ फायर की, एक ने 100 मीटर की स्पीड है और एक दूसरे की 50 है। तो होगा क्या कि भाई मान लिया एक सेकंड दोनों चलिए, मैं मान लेता हूँ कि एक सेकंड बाद ही इसे मुड़ना है, मैं मान लेता हूँ, तो 50 वाली एक सेकंड में 50 चलेगी, तो 100 वाली एक मिनट में 100 चलेगी, नहीं चलेगी, और एक मिनट में वो ऐसे मुड़ जाएँगी, ऐसे दोनों एक साथ मुड़ेंगी नहीं मुड़ी। ग्रेविटी तो तब लगना शुरू होगी जब मुड़ेंगी। तो जैसे मान लीजिए दो गलियाँ हैं और दोनों जब यहाँ से मुड़ना मुड़ेंगी तब ग्रेविटी लगेगी, तब ग्रेविटेशन फोर्स एक्ट होगा। तो आप यहाँ से चले 50 की रफ्तार से, हम चले 100 की रफ्तार से, तो आप जितनी देर में इस गली में पहुंचोगे उतनी देर में हम यहाँ पहुँच जाएँगे, नहीं पहुँच जाएँगे, और दोनों एक साथ मुड़ जाएँगे और तभी ग्रेविटी लगेगी। तो इसका मतलब दोनों एक बुलेट एक साथ गिरेंगे, लेकिन अंतर क्या आएगा, जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है ना, पहली बुलेट की 100 मीटर होगी तो दूसरे बुलेट की 200 मीटर होगी। लॉजिक पकड़ में आया? ठीक है। तो इसमें आपने देखा कि भाई हाइट से हमने बॉडी को कैसे फेंका हॉरिजॉन्टली। अब अगर हम हाइट में खड़े और ऐसे बॉडी को फेंक रहे हैं तब क्या होगा, तो देखिए ध्यान से, कॉन्सेप्ट समझिएगा पहले। ये आपका हॉरिजॉन्टल है और आपने बॉडी को हॉरिजॉन्टल से ऊपर की ओर ऐसे फेंका, ये ए बी हाइट पे बॉडी थी, आपने हॉरिजॉन्टल से थीटा यू वेलोसिटी से थीटा एंगल पे फेंका, ठीक है। तो ये वेलोसिटी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ये वेलोसिटी का वर्टिकल कंपोनेंट, नहीं समझे? और बॉडी यहाँ से यहाँ के गिरी। अब बताओ वर्टिकल, हम ये इस वाली की बात नहीं कर रहे, बॉडी यहाँ से चली और यहाँ पे आई है ना। जब आप हाइट लोगे तो यहाँ से यहाँ लोगे ना कि यहाँ से यहाँ लोगे, आप तो बी से लोगे ना, क्योंकि इनिशियल पोजीशन बॉडी की क्या है बी और फाइनल क्या है ए। तो अब बताइए बॉडी नीचे आ रही है ना, तो क्या वर्टिकल कंपोनेंट ऊपर है कि नीचे है? तो आपकी बॉडी तो नीचे आ रही है, तो हम क्या करेंगे, वर्टिकल कंपोनेंट को नेगेटिव कर देंगे, बस ये कंसेप्ट है, नहीं समझे? क्योंकि वो ऊपर की ओर है, बॉडी नीचे आ रही है, तो वर्टिकल कंपोनेंट को हम नेगेटिव कर देंगे, ठीक है। अब एक क्वेश्चन ले लेते हैं इसका भी, अ, नोट करिए कौन सा है, डाउन स्टोन स्टोन टॉप, ठीक। एक क्वेश्चन है इस, इस बुक का 31 क्वेश्चन नंबर है, अब आपके भी नंबर कौन सा है पता नहीं। लिखा है a stone is thrown from the top of a tower at an angle of 30 degree, यानी कितने एंगल से फेंका गया है स्टोन, 30 डिग्री से। थीटा कितना हो गया 30 डिग्री, अप ऊपर की तरफ, with the horizontal with the velocity of 16 metre per second, और ये है 16 मीटर पर सेकेंड, ये वेलोसिटी दी हुई है।
Metre per second. After 4 seconds of the flight, 4 second की फ्लाइट के बाद इट स्ट्राइक्स द ग्राउंड, यानी यहाँ से यहाँ तक जो टाइम लगा है वो कितना है, 4 सेकेंड। ये flight strike the ground, calculate the height of the tower and the ground, the range on the ground, यानी आपको हाइट निकालनी है और ये रेंज निकालनी है। अब देखो हाइट वर्टिकल होती है तो हाइट के लिए आप वर्टिकल कंपोनेंट लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए फॉर द क्वेश्चन समझ में आया क्या कह रहा है, for the vertical motion, vertical motion of body कहाँ से कहाँ तक, फ्रॉम बी टू सी। देखो बात वर्टिकल मोशन की हम करने जा रहे हैं, देखो ध्यान से, वर्टिकल में वेलोसिटी क्या लिखेंगे, यू आई कितना लिखेंगे हम, माइनस लिखेंगे, क्योंकि वो यू आई ऊपर है ना, लेकिन बॉडी किधर आ रही है, नीचे की तरफ, तो minus sixteen sine thirty, sine thirty की वैल्यू वन बाई टू होती है ना, तो आएगा minus eight metre per second. Velocity दे दिया हमने। अच्छा हाइट कितनी कवर की है ये हमको मालूम नहीं है, और टाइम कितना है, 4 सेकेंड है। कौन सा क्वेश्चन लगा दें इसमें, सेकेंड। तो by equation H is equal to U, U T plus half G T square, और यू कौन सा, वाई कंपोनेंट। एच कितना है मालूम नहीं, यू आई कितना लिखेंगे माइनस एट, टाइम कितना है 4 सेकेंड, प्लस हाफ जी दिया है क्या, नहीं दिया होगा तो 9.8 लिखेंगे, दिया है 9.8, 9.8, और टी स्क्वायर कितना होगा 16, तो दो आठ सोलह माइनस का आठ चौक बत्तीस प्लस का आठ आठ चौंसठ के चार हाथ या छः नौ आठ बहत्तर छः अठहत्तर, अठहत्तर पॉइंट चार ही आया ना, आठ आठ चौंसठ हाथ छः नौ आठ बहत्तर आठ छः अठहत्तर, तो अठहत्तर पॉइंट फाइव में बत्तीस माइनस करो, अठहत्तर पॉइंट फोर में बत्तीस माइनस करो, तो पॉइंट फोर आठ में छः हो गया, सात में चार, छियालीस पॉइंट फोर मीटर ये आ जाएगा। नोट करिए। अब ये तो निकल आया कि भाई हाइट क्या है, आपसे ये भी पूछ रहे हैं कि बॉल कितनी दूर या बॉडी कितनी दूर जाके गिरेगी, उसके लिए कौन सा मोशन लेंगे, horizontal motion. For the horizontal motion, horizontal motion of body कहाँ से कहाँ तक, मोशन ऑफ बॉडी कहाँ से कहाँ तक, फ्रॉम बी टू सी। अब देखो हॉरिजॉन्टल मोशन में हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट यू एक्स बराबर क्या होगा, यू कॉस थीटा होगा ना, यू कॉस थर्टी, यू बोले तो 16 और कॉस थर्टी की वैल्यू क्या होती है रूट थ्री बाई टू, यानी कि एट रूट थ्री तो वेलोसिटी हो गई मीटर पर सेकेंड। टाइम कितना लगा 4 सेकेंड, और डिस्टेंस आपको निकालना है। कौन सा क्वेश्चन लगाएँ,
G square
Distance is equal velocity to time. तो x is equal to velocity eight root three, time है आपका फोर, तो आठ चौक बत्तीस, और ये वन रूट थ्री की वैल्यू क्या होती है? रूट थ्री की value
one point seven
one point seven three two या वन पॉइंट सेवन थ्री, इसको जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये वैल्यू आई है आपकी fifty five point four metre, fifty five point four metre. ये राउंड अप करेंगे आप तो ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस हो गई। तो ये केस क्या हुआ, जब बॉडी को हॉरिजॉन्टल से ऊपर की ओर फेंका गया, ठीक है, नोट करें। अगला है कि आप किसी ब्रिज पे खड़े हुए हैं, हमने बताया था नीचे वाजपेयी जी निकल रहे थे, आपने कहा, इधर इधर, बे, वाजपेयी, वाजपेयी, आओ आओ ईंटा मारें। तो कैसे मारोगे ईंटा? ऐसे ऊपर ऐसे मारोगे, हैं, ऐसे झुक के ऐसे मारोगे ना। तो ये केस देखो क्या है, यानी कि आप हॉरिजॉन्टल से, ये ए बी एक ब्रिज है, टावर है एच हाइट का, हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल पे नीचे की ओर ऐसे बॉडी को फेंका आपने सी पॉइंट पे, ऐसे ऐसे वेलोसिटी दिया ना आपने थीटा एंगल से, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट you x होगा, वर्टिकल कंपोनेंट। अब देखो वर्टिकल कंपोनेंट की डायरेक्शन क्या है, नीचे है ना, और बॉडी भी कैसे आ रही है, नीचे आ रही है, तो वही कंपोनेंट लेंगे, यहाँ निगेटिव नहीं करेंगे बस, ठीक है। अब मैं एक क्वेश्चन लेता हूँ, क्वेश्चन इसका थर्टी है आपका जो भी हो। अब देखो ये ब्रिज वाला ही क्वेश्चन यहाँ पर आया हुआ है, समझ गए बात पे जी जा रहे हैं। क्या कह रहा है, लिखा है stone is thrown from a bridge at angle of thirty degree down, मतलब थीटा कितना दिया है, थर्टी डिग्री डाउन पे फेंका गया। अच्छा, विद द हॉरिजॉन्टल स्पीड है twenty five metre per second, speed कितनी है, twenty five metre per second. If the stone strike the water after two point five second, मतलब टू पॉइंट फाइव सेकेंड बाद वाटर से स्टोन टकराया, तो हाइट ऑफ ब्रिज निकालनी है। अब हाइट ऑफ ब्रिज तो वर्टिकल हाइट होती है ना, तो हाइट निकालने के लिए वर्टिकल मोशन लेंगे हॉरिजॉन्टल लेंगे, वर्टिकल लेंगे, तो लिखेंगे for the vertical motion of, vertical motion of stone, motion of stone. तो जब हम वेलोसिटी लिखेंगे यू वाई लिखेंगे, मतलब you sine थर्टी, यू बोले तो ट्वेंटी फाइव, साइन थर्टी बोले तो one by two metre per second. अभी हम डेसिमल में नहीं लिखेंगे ना। कितने टाइम बाद ये टकराया, टू पॉइंट फाइव मीटर, और हाइट आपको निकालनी है। कौन से क्वेश्चन लगाएंगे, H is equal to, by question H is equal to U U Y T plus half G T square. देखिए अगर यहाँ पर यू वाई नहीं भी लिखते हैं गलती से तो कोई मतलब नहीं है, वैल्यू वही रखेंगे आप। तो एच निकालना था, यू आई हो गया twenty five by two, T हो गया two point five plus half G दिया गया है क्या, उसे 9.8 ही होता है। जैसे एस सी वर्मा में कई क्वेश्चंस में सब में 10 यूज़ किया उन्होंने, और जिस क्वेश्चन में हम 10 यूज़ कर लेते हैं वहाँ 9.8 यूज़ कर देते हो, बड़ा मुश्किल है, पता नहीं जाने रहते हैं कि 10 यूज़ करने वाला है। तो ये 4.9 आएगा, कैलकुलेशन कर लोगे अपने आप, इसको कैलकुलेट करोगे, इसकी वैल्यू आई है 61.9 मीटर। तो ये वो वाले न्यूमेरिकल हैं जिसमें हम बॉडी को किसी हाइट से फेंक रहे हैं। ग्राउंड से फेंकोगे तब तो इस, जो भी आपके इक्वेशंस हैं, फ्लाइट टाइम, हाइट वही लगेंगे, लेकिन हाइट से फेंकोगे तो इक्वेशन आप मोशन की मदद से लगाओगे, ठीक है। सो लगा लीजिएगा।